नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं रेनॉल्ड्स नंबर। मेरे प्यारे व्यूअर्स, रेनॉल्ड्स नंबर एक्चुअली एक प्रकार का क्या है, कांस्टेंट है, या आप ऐसा कह सकते हो डिमेंशनलेस कांस्टेंट है, है ना, जिसके बारे में हमें कहाँ पता चला था पिछले वीडियो में जब हम लोग क्रिटिकल वेलोसिटी को डिस्कस कर रहे थे। मेरे प्यारे व्यूअर्स, जब हम लोगों ने क्रिटिकल वेलोसिटी का एक एक्सप्रेशन डिराइव किया, that is V C is equal to K eta by rho R, यहाँ पर ये जो कांस्टेंट है, डिमेंशनलेस कांस्टेंट जो के है, इसी को हम लोग कहते हैं रेनॉल्ड्स नंबर, और आज हम लोग इसी के बारे में थोड़ा सा चर्चा करने वाले हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, आपको पता है कि क्रिटिकल वेलोसिटी क्या है, हम लोगों ने पिछले वीडियो में देखा। एक्चुअली में क्रिटिकल वेलोसिटी एक ऐसा वेलोसिटी है अप टू विच जो है ना flow of the liquid is streamline, है ना, but above which its flow becomes turbulent, है ना। मान लीजिए कोई लिक्विड जो है किसी पाइप में फ्लो कर रहा है, ओके, और उसका फ्लो का जो वेलोसिटी है वो क्रिटिकल वेलोसिटी तक है, then it's okay, उसका जो फ्लो होगा वो स्ट्रीमलाइन होगा। लेकिन मेरे प्यारे व्यूअर्स, अगर उसका वेलोसिटी क्रिटिकल वेलोसिटी से ज़्यादा हो तो उसका जो फ्लो होगा वो स्ट्रीमलाइन ना होकर के टर्बुलेंट हो जाएगा। Okay, this is what critical velocity is. और उसका जो एक्सप्रेशन है वो ये है, V is equal to K eta by rho R. मेरे प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर के क्या है, डिमेंशनलेस कांस्टेंट है, जिसको हम लोग रेनॉल्ड्स नंबर कह रहे हैं। अब ये रेनॉल्ड्स नंबर है क्या, यहाँ पे हम लोगों ने लिख के रखा है। बेसिकली रेनॉल्ड्स नंबर एक्चुअली एक प्रकार का डिमेंशनलेस कांस्टेंट है, या आप ऐसा कह सकते हैं प्योर नंबर है, ओके, जिसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, जो लिक्विड फ्लो कर रहा है, ओके, उसका क्या नेचर है उसको डिटरमाइन करते हैं। ओके, कहने का अर्थ यह है मेरे प्यारे व्यूअर्स, किसी पाइप में या ट्यूब के थ्रू जो लिक्विड फ्लो कर रहा है उसका फ्लो स्ट्रीमलाइन है, टर्बुलेंट है, लामिनर है, ये हम लोग पता करते हैं रेनॉल्ड्स नंबर की मदद से। अगर आप इस फॉर्मूला में देखें तो जो रेनॉल्ड्स नंबर है, यहाँ से आप देख सकते हैं, ओके, एन आर जो है ये डायरेक्टली वी सी पर प्रोपोर्शनल है, अर्थात ये दोनों क्या है, इंटरकनेक्टेड है, है ना। क्रिटिकल वेलोसिटी की मदद से भी हमें ये पता चलता है कि जो फ्लो है लिक्विड का वो किस प्रकार का होगा, ओके, और ये जो है रेनॉल्ड्स नंबर को खासा मदद भी करता है। ओके, सो ये समझ पा रहे हैं कि रेनॉल्ड्स नंबर क्या है, एक प्रकार का प्योर नंबर है, ओके, जिसकी मदद से हम लोग nature of flow of liquid पता करते हैं, है ना। लिक्विड का फ्लो स्ट्रीमलाइन है, लामिनर है या टर्बुलेंट है, ये हम लोग देखते हैं। और इसका जो एक्सप्रेशन है, ये जो हमारा आप ये जो देख रहे हैं रेनॉल्ड्स नंबर, इसका जो एक्सप्रेशन है उसे हम लोग कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं, Reynolds number N R is equal to V C rho R by eta. कुछ इस प्रकार से जो है हम लोग क्या कर सकते हैं, वैल्यू लिख सकते हैं किसका, रेनॉल्ड्स नंबर का। ओके मेरे प्यारे व्यूअर्स, teynoldsnumber का वैल्यू, ठीक है, मान लीजिए कि teynoldsnumber का जो वैल्यू है, ओके, अगर इसका वैल्यू 0 से 2000 के बीच होता है, ये जो teynoldsnumber है अगर इसका वैल्यू 0 से 2000 के बीच होता है तो मेरे प्यारे व्यूअर्स इस केस में जो लिक्विड का फ्लो होगा वो स्ट्रीमलाइन हो, स्ट्रीमलाइन होगा, ठीक है, है ना। हम लोगों ने क्या कहा कि अगर teynoldsnumber का वैल्यू ओके 0 से 2000 के बीच होगा तो जो फ्लो होगा लिक्विड का वो स्ट्रीमलाइन होगा। लेकिन मेरे प्यारे व्यूअर्स अगर इसका वैल्यू 2000 से 3000 के बीच हुआ, ओके, इसका जो वैल्यू है teynoldsnumber का अगर वो 2000 से 3000 के बीच होता है तो मेरे प्यारे व्यूअर्स इस स्थिति में जो लिक्विड फ्लो होगा वो अनस्टेबल होगा, है ना। अनस्टेबल बोले तो अनस्टेबल का मतलब कि कभी वो स्ट्रीमलाइन होगा कभी टर्बुलेंट होगा, है ना, है ना। स्ट्रीमलाइन से टर्बुलेंट, स्ट्रीमलाइन से टर्बुलेंट, टर्बुलेंट से स्ट्रीमलाइन, ऐसा होता रहेगा, है ना, अनस्टेबल फ्लो होगा। और मेरे प्यारे व्यूअर्स अगर teynoldsnumber का वैल्यू 3000 से ज़्यादा हो जाए तो इस स्थिति में जो वेलोसिटी होता है लिक्विड का, है ना, लिक्विड फ्लो का, ओके, ये क्रिटिकल वेलोसिटी से ज़्यादा हो जाता है और इस, इस स्थिति में जो फ्लो है लिक्विड का वो टर्बुलेंट हो जाता है। ओके, क्या हो जाता है, टर्बुलेंट हो जाता है। ओके, सो ये समझ पा रहे हैं कि teynoldsnumber क्या है। ये बेसिकली क्या है, एक प्रकार का डायमेंशनलेस कांस्टेंट है जिसकी मदद से हम लोग nature of flow of liquid through a pipe या थ्रू ए ट्यूब हम लोग पता करते हैं, डिटरमाइन करते हैं। इसका एक्सप्रेशन आप कुछ इस प्रकार से लिख सकते हो, N R is equal to V C rho R by eta. Okay, जहां पर एन आर क्या है, teynoldsnumber, वी सी क्या है, क्रिटिकल वेलोसिटी है, ओके, लिक्विड फ्लो का, ओके, रो जो है ये डेंसिटी है आपका लिक्विड का, आर रेडियस है ट्यूब या पाइप का, और ईटा जो है कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है, ठीक है। इन वैल्यूज को याद रखिएगा। अगर वैल्यू 0 से 2000 के बीच है तो लिक्विड फ्लो स्ट्रीमलाइन होगा, अगर वैल्यू 2000 से 3000 के बीच है तो लिक्विड फ्लो अनस्टेबल होगा, अर्थात कभी स्ट्रीमलाइन कभी टर्बुलेंट, है ना, इसके बीच रहेगा। और अगर वो 3000 से ग्रेटर है तो लिक्विड फ्लो टर्बुलेंट होगा।